नमस्कार मैं कार्थिक नाइक हूँ और आप देख रहे हैं खबरों की खबर में आज बात अयोध्या में होने वाले भव्य दीपोचसव की राम की नगरी अयोध्या में 23 अक्टूबर को होने वाले भव्य दीपोचसव कारिक्रम में प्रधान मंत्री नरेन मोदी शरकत करने वाले हैं राम मंदर शिलान्यास और भूमी पूजन के बाद यह पियम मोदी का दूसरा अयोध्या दौरा होगा अयोध्या में इस बार दीपोचसव भव्य होने जा रहा है पिछली बार लगभग 32 खाटों पर दीप जलाए गए थे मEMAकर इस बार 40 खाटों पर दीप जलाए जाएंगे हम आपको यहां यह भी बता दें कि प्रधान मंत्री नरेन मोदी इस बार अयोध्या में होने वाले दीपोट्सों के मेगा इवेंट में शामिल होकर एक नए वर्ल्ड रिकॉर्ड के साक्षी बनेंगे मुक्र मंत्र यूगी अधित्यनात ने साल 2017 में अयोध्या दीपोट्सों के शुरुवात की थी इस बार के छटवे दीपोट्सों में 23 अक्टूबर को प्रधान मंत्री नरेन मोदी शामिल होंगे और नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनते देखेंगे अरसल अयोध्या में दीपोट्सों में इस बार 15 लाग से अधिक दीपक जलाकर नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने की तयारी है इसके लिए 17 लाग दीपक जलाए जाएंगे इसलिए 17 लाग 50 लाग दीपक खरीदे गए हैं दीपक को जलाने के लिए 3500 लीटर सरसो के तेल का इस्तमाल किया जाएगा एक साथ तुरिद गती से दीपक जलाए जा सके इसके लिए लगभग 22 लाग की मदद ली जाएगी अयोध्या में दीपोट्सव के दौरान देश की लोक संस्कृती और परंपरा की जलक भी दिखाई देगी अलग अलग लोक कलाकार अपनी स्थानी कला का प्रदर्शन करेंगे वहीं आठ देशों के रामलीला का मंचन अलग लग देशों के कलाकारों के द्वारा किया जाएगा यह हम सभी के लिए गौरान बित करने वाला पल है दीपोट्सव के दिन पूरी दुनिया की नज़र अब अयोध्या पर होगी तो यह थी आज की खबरों की खबर देखते रही है खबरी क्योंकि खबरी की है हर खबर पर नज़र